आज हर्याणा में बीजेपी ने एक चौंकाने वाला फैसला किया सिरसा सीट से बीजेपी के कैंडिडेट रोताश जांग्रा ने आज अचाना अपना नॉमिनेशन विड्रॉ कर लिया आज नामांकन वापसी की आखरी तारीक थी बीजेपी नेता अशूक तवर हाई कमान के मेसेंजर के तौर पर सिरसा पहुँचे रोताश जांग्रा को हाई कमान के फैसली की जानकारी भी फिर खुद उनके साथ परचा वापस लेने के लिए गए अब सिरसा में बीजेपी हरान्या जनहित पार्टी के चीफ गोपाल कांडा को सपोर्ट करेगी 2019 के असेम्बली एलेक्शन में गोपाल कांडा ने ये सीट जीती थी नाम वापस लेने के बाद रोताश जांग्रा ने कहा कि वो पार्टी के कारे करता है पार्टी नहीं उन्हें टिकर दिया था अब पार्टी नहीं नामांगकन वापस लेने का आदेश दिया है पार्टी नेत्रत ने सोच समझ कर फैसला लिया है क्योंकि इस बार बीजेपी को जीत की हैट ट्रिक लगानी है इसलिए उन्होंने अपना नामिनेशन वापस ले लिया है नॉमिनेशन वापसी के बाद अशोंक तबर ने कहा कि बीजेपी की प्रियारिटी चुनाब जीतना है कॉंग्रेस को किसी भी कीमत पर रोकना है इसलिए पार्टी हाई कमान ने ये फैसला किया हाला कि अशोंक तबर ने कहा कि गोपाल कांडा ने लोकसभा चुनाओ में बीजेपी को सपोर्ट किया था वो एंडिये के साथ हैं इसलिए पार्टी उनका सपोर्ट कर सकती है अभी तो फैसला ये हुआ है कि जो रोताज जांगडा जी हमारे उमीद्वार थे वो विड्रो खरेंगे उसके बाद आगे एक ही मैंने कहा कि लक्षे कॉंग्रेस मुक्त भारत हो कॉंग्रेस मुक्त सिरसा हो और कॉंग्रेस को हम इस देश को लूटने से बचा सके विड्रो हुआ है अभी सारी चर्चा होगी और उसके बाद क्योंकि ये तो स्वाभाविक है कि उन्होंने पिछले लोकसभा चुनाव में पार्टी का साथ दिया तो पार्टी सबसे सला मशुरा करके ठीक फैसला लेगी इंटरेस्टिंग बात या है कि सिर्सा में गोपाल कांडा ने पहले आइनल्डी और बेस्पी के साथ अलाइंस की डील की थी इसलिए सिर्सा में आइनल्डी ने गोपाल कांडा को सपोर्ट करने की बात कही थी आज बीजेपी ने गोपाल कांडा को सपोर्ट कर दिया इससे अभै चोटाला नाराज है अभै चोटाला ने कहा कि अगर गोपाल कांडा बीजेपी के साथ जाएंगे तो वो उनको सपोर्ट करने के फैसले पर फिर से विचार करेंगे इस बीच बीजेपी के सीनियर लीडर अनिल विज ने भी पार्टी के लिए एक नई मुसीवत खड़ी कर दी हर्याना के पूर ग्रिहमंतरी और अंबारा कैंट सीट से बीजेपी के उमीदवार अनिल विज ने खुलकर मुख्यमंतरी पत पर अपना दावा ठोक दिया अनिल विज ने कहा कि मुख्यमंत्री कौन होगा इसका फैसला तो पार्टी हाइकमान को करना है लेकिन वो खुद भी मुख्यमंत्री की कुरसी के दावेदार है चुँकि बीजेपी हाइकमान ने पहले ही इस बात का एलान कर दिया है कि नायब सिख सैनी ही हर्याना में मुख्यमंत्री का फेस है इसलिए कौंग्रेस के निता अब अनिल विज के बयान पर मजे ले रहे हैं आज वोपेंदर हुड़ा ने अनिल विज के साथ सिंपथी दिखाई उन्होंने कहा कि बीजेपी अपने नेताओं के साथ यही करती है विजेपी के साथ पहले भी गलत हुआ था आगे भी यही होगा इसके बाद चौधरी विरेंदर सिंग ने भी बीजेपी पर निशाना साथ है उन्होंने कहा कि वो दस साल बीजेपी में रहकर देख चुके हैं बीजेपी कभी अच्छे नेताओं को आगे बढ़ने का मौका नहीं देती विरेंदर सिंग ने कहा कि अनिल विज हर्याना में पार्टी के सबसे सीनियर नेता है एक्सपीरियंस्ट है लेकिन यही उनके नेगेटिव पॉइंट है बीजेपी उन्हें मुख्यमंत्री कभी नहीं बढ़ने देगी मेरा दस साल का बीजेपी गानवव यह है कि बीजेपी किसी को बड़ा नेतापन नहीं नहीं देती और जो बड़ा नेता गलती से बीजेपी में चला जाता है उसको आगे बढ़ने का कभी मौकान नहीं देती उसका सबसे बड़ा उदार राओ इंदर जी सिंग दस साल मोस से आगे नहीं बढ़ा है जिनको जिनमें तो आप अंदाजा लगा लें कि आने लिजेपी अगर सबसे सीनियर है तो उसको बीजेपी सबसे दूर रखेगी यह जो परजा तांतरिक वेवस्था है उसमें यह आटोक्रेसी का एक अंश आपको नजर आएगा